हेलो नमस्कार, आप देख रहे हैं WORLD REPORT। इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जुड़ रहे हैं और तमाम samvida कर्मचारियों को लेकर के बड़ी खबर के साथ साथ बहुत ही अच्छी खबर है। जैसा कि आप तमाम samvida कर्मचारियों को बता दें कि आज 4 अप्रैल 2024 है और तमाम जो samvida कर्मचारी हैं उनको लेकर के बहुत ही अच्छी खबर है। सबसे पहले आपको बता दें कि आप लोगों को जो समय से नहीं मिल रहे हैं मानदेय, उसको लेकर के साथ ही आप लोगों के मानदेय में इंप्रूवमेंट यानी कि इंक्रीमेंट करके आप लोगों को मिले, इसको लेकर के जो है नए वेतन आयोग की स्थापना की जाएगी, जो कि स्कीम वर्करों और जितने भी samvida कर्मचारी हैं उन सभी को नए मानदेय और उन सभी के मानदेय को सही से उनके खाते में भेजने को लेकर के अच्छे तरीके से काम किया जाए, जिसको लेकर के पत्र जारी कर दिया गया स्पष्ट रूप से। और जितने भी samvida कर्मचारी हैं जो लगातार अपनी मांगों को लेकर के सक्रिय रहते हैं और वो लोगों की जो स्थिति अभी बनी हुई है बहुत ही बद से बदतर बनी हुई है, क्योंकि सरकार सिर्फ उनसे अभी काम लेना जानती है और काम के बदले सरकार उन्हें कुछ भी देने का काम नहीं करती है। जिसके बाद जो है ऑल इंडिया फेडरेशन जो है उन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि samvida कर्मचारियों को उनको जो है उनका हक मिलेगा, जिसको लेकर के नए वेतन आयोग की स्थापना होने के बाद तमाम वर्ग के samvida कर्मचारी जो अपने कर्मों निष्ठा से काम करते हैं उनको उनके उपलक्ष्य में जो सही मानदेय नहीं मिलती है उसमें अब कटौती नहीं होगी। और जिस प्रकार से आप लोगों के मानदेय की राशि से भी जो गरीब हैं, जो मजदूर हैं, उनके अकाउंट से सरकार रुपया और उनके अकाउंट से भी सरकार जीएसटी और सीजीएसटी काटने का काम करती है, जो कि बहुत ही निंदात्मक बात है। इसीलिए वेतन आयोग की बैठक बहुत ही जरूरी है, क्योंकि जब सरकार से पूछा जाता है कि आप samvida कर्मचारियों को लेकर के क्या क्या कर रहे हैं, तो सरकार स्पष्ट रूप से कहती है कि हमने कमेटी बनाई है और कमेटी हमारे हितों से काम कर रही है, उनके जो सिफारिश की बात होगी वहां तक हम काम करेंगे। लेकिन आपको बता दें कि जब भी सरकार से सवालात किए जाते हैं तो सरकार ये दलील देकर के लोगों को चुप करवा देते हैं, मीडिया प्रभारी को सरकार चुप करवा देते हैं। लेकिन आपको बता दें कि वेतन आयोग की बैठक में स्थापना जब हो जाएगी तो samvida कर्मचारियों के नसीब ही नहीं बल्कि तमाम वो चीजें हैं जो उनकी रोजमर्रा की जिंदगी है, जो उनके परिवार की अभी स्थिति है, जो उनके परिवार के जो स्थिति के साथ साथ उनके बच्चों की जो स्थिति है वो अच्छे से पढ़ा नहीं सकते हैं, अपने, अपने उस मानदेय में अपने परिवार की अच्छे से वो पेट नहीं पाल सकते हैं, तो बच्चे को अच्छे परवरिश कहाँ से देंगे। इस बात पर सरकार को गौर नहीं करना होता है। और सरकार से जब भी सवालात किया जाता है तो सरकार यह करके कह करके टाल देती है कि हम कमेटी बनाए हुए हैं और कमेटी अपने स्तरों से काम कर रही है। भाई कमेटी आपने बनाया है, लेकिन कमेटी 2019 में आपको आप सभी samvida कर्मचारियों को लेकर के चौबीस हजार रुपये मानदेय सेट किया था। फिर आपने क्या कहा कि कोरोना जैसी महामारी आ गई है, सरकार की हालत खराब हो चुकी है और जीडीपी गिर रही है, जिसकी वजह से अभी हम मानदेय नहीं बढ़ा सकते हैं। चलिए ठीक है, उस समय में थोड़ी सी देश की हालत खराब हो गई थी सच में, और इस बात को samvida कर्मचारियों ने भले भांति माना, जिसके वजह से यही रिजल्ट है कि उन्होंने बिना सही मानदेय के उन्होंने कोरोना के समय में भी अपना काम, अपना अहम योगदान जो है विभागों को दिया था, सरकार के विभागों में उन्होंने स्पष्ट रूप से काम किया था। लेकिन अभी क्या ऐसी मजबूरी है जो 2024 यानी कि पाँच साल बीत चुके हैं, अभी सरकार की हालत भी ठीक है, अभी सरकार कुछ भी ऐसा बहाना नहीं बना सकती है, क्योंकि सरकार के पास फंड है, सरकार के पास पैसे हैं, तो सरकार सरकारी कर्मचारियों को पैसे बढ़ा रही है। और जो संविदा कर्मचारी लगातार अपने कर्मों निष्ठा से, जबकि इस विभाग के आधा से ज्यादा काम उनके कंधे पर होती है, फिर भी सरकार कहीं ना कहीं जो है अपना मुंह फेरते नजर आती है, जो कि बहुत ही निंदात्मक बात है। लेकिन तमाम वर्ग के संविदा कर्मचारियों को बता दें कि सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश है उसको जल्द से जल्द प्रभाव में लाने को लेकर के सभी राज्यों को नोटिस मिल गया है। खास करके बिहार के संविदा कर्मचारियों को बता दें कि आप लोगों के जो चौवालीस जो बिहार के जो कैडर में उपस्थित है चौवालीस विभागों के साढ़े चार लाख से अधिक संविदा कर्मचारी जो बिहार सरकार के सरकारी विभागों में नियोजित और संविदा पर लगातार अपना सेवा दे रहे हैं, वैसे संविदा कर्मचारियों को लेकर के सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश था उन्होंने कह दिया है कि सुप्रीम कोर्ट का आदेश यहाँ देखिए स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है, जो कि हम आपको बताने का काम करेंगे। साथ में यहाँ पे जो है कहा गया है कि जितने भी संविदा कर्मचारी हैं उन सभी को जो है जो भी सुप्रीम कोर्ट का आदेश है उसे जल्द से जल्द कार्यान्वयन में लाया जाए, जिससे तमाम वर्ग के संविदा कर्मचारियों को उचित मानदेय के रूप में अभी के समय से जोड़ करके मिल सके। और आपको बताने बताते चले कि नियोजन की तिथि से आप लोगों को मानदेय मिले बढ़ा करके, इसको लेकर के भी कहा गया है कि जब से आप लोगों के नियोजन हुए हैं और मानदेय जो बढ़ाई जाएगी उसे जो है उसी समय से आप लोगों को देने का काम किया जाए, जिससे आप लोगों को एक अच्छी खासी रकम मिल सकेगी, जिससे आप लोग जो है अपने पेट पालेंगे, बच्चों की पेट पालेंगे, उन्हें ऐसे अच्छे से शिक्षा देंगे। साथ ही आप लोग उसमें से कुछ रुपए बचा करके अपने बुढ़ापे के लिए भी रखेंगे। उसके लिए भी स्पष्ट रूप से सुप्रीम कोर्ट ने हिदायत देते हुए सरकार को कहा है कि जितने भी संविदा कर्मचारी हैं उन सभी को लेकर के स्पष्ट रूप से कह दिया गया है कि आप लोगों को लेकर के जो है कम से कम पेंशन जो है जब आप लोग रिटायर कर जाएंगे तो आप लोगों को पंद्रह हजार रुपये प्रति माह की पेंशन, भविष्य निधि, ईएसआई, ग्रेचुएटी आदि सहित सभी सामाजिक सुरक्षा उपाय प्रदान किए जाने चाहिए। इसको लेकर के जो है सरकार को पत्र भेज दिया गया है। और इस रहित में जो है जितने भी जहां जहां भी एनडीए की सरकार है, यानी कि बीजेपी की सरकार है, वहां पर इस चीज को गंभीरता से लिया जाएगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने स्पष्ट कर दिया है कि संविदा कर्मचारियों के अधिकारों के साथ कोई सरकार हनन नहीं कर सकती है। और लगातार उन्होंने जो कहा है कि 12 महीने से जो लगातार अपने हितों से काम कर रहे हैं, वैसे संविदा कर्मचारियों के लिए उन्होंने क्या कहा है हम आपको बता दें कि नियमितीकरण तक 45 में आईएलसी सिफारिशों के अनुसार योजना एवं श्रमिकों को और जितने भी संविदा कर्मचारी हैं उन सभी के न्यूनतम जो वेतन है तीस हजार रुपये प्रति माह से कम नहीं दिया जाना चाहिए। साथ ही आप लोगों को जो है वो तमाम फैसिलिटी नियमितीकरण प्रक्रिया में तेजी लाने के साथ साथ जो राज्य के प्रायोजित योजनाओं के तहत काम करने वाले सभी योजना कर्मियों यानी कि जितने भी संविदा कर्मियों के वेतन और सेवा शर्तों में सुधार की जांच के लिए एक वेतन आयोग का गठन करना बहुत ही जरूरी हो गया है। और जिसके माध्यम से जो भी जहां पर काम कर रहे हैं, चाहे आप किसी भी जिला में काम कर रहे हैं, वहां से आपको जिस जिला के ट्रेजरी डिपार्टमेंट से रुपया मिले, जिसको लेकर के कहा गया है कि एक जो है वेतन आयोग की गठन किया जाए। तमाम वर्ग के संविदा कर्मचारियों को बता देते हैं कि आप लोगों के हितों में जल्द ही ये चीज़ों की जो है फैसिलिटी मिलेगी। बस एक बार चुनाव खत्म होने दीजिए, क्योंकि चुनाव से पहले जो प्रक्रिया है, देखिए इसीलिए आप लोगों के विभागों को कहीं ना कहीं ज़्यादा डिस्टर्ब करने को लेकर के काम नहीं किया जा रहा है और तमाम वर्ग के संविदा कर्मचारियों को कहीं ना कहीं सरकार पार्ट बाय पार्ट लेकर के काम करवाएगी, लेकिन सरकारी कर्मचारी जो सरकारी आला अधिकारी हैं उन सभी को चुनावी ड्यूटी में अभी लगाने को लेकर के काम नहीं किया गया है, जिससे आप लोगों के कामों पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़े, जो कि विभागीय स्तर से जानकारी आ रही है उसके माध्यम से बता रहे हैं। और आपको बता दें कि सामान्य प्रशासन विभाग के अधीन जो संविदा कर्मचारियों के फाइलों का डिटर्मिनेशन प्रक्रिया चल रहा है वो भी सुचारू रूप से चल रहा है। थोड़ी सी रफ्तार उसमें उसमें कमी आई है, जो कि सामान्य प्रशासन विभाग के अधिकारी से बात करने के दौरान उन्होंने हमें बताया कि थोड़ा सा कमी आई है, लेकिन काम चल रही है, जिसको लेकर के यही स्पष्टता जताई जा रही है कि संविदा कर्मचारियों को लेकर के सरकार सक्रिय है और सरकार समझती है जैसे ही लोकसभा चुनाव खत्म होगी विधानसभा चुनाव की तैयारी शुरू हो जाएगी। लेकिन अगर सरकार संविदा कर्मचारियों के साथ कुछ नहीं करती है तो सरकार को दिखाने का काम किया जाएगा कि संविदा कर्मचारियों की पावर क्या है।